नमस्कार, स्वागत है आपका खास मुलाकात में। मैं हूं अभिषेक शुक्ल। खास मुलाकात में आज हमारे साथ एक ऐसी शख्सियत है जो Chhattisgarh शासन में वरिष्ठतम मंत्री हैं। Chhattisgarh की सुरक्षा की जिम्मेदारी भी उनके कंधे पे है, Chhattisgarh की इमेज बदलने की जिम्मेदारी यानी पर्यटन का जिम्मा भी उनके कंधों पर है। और Chhattisgarh की संस्कृति, धर्म की बात की जाए, उस धर्म की जिम्मेदारी भी उनके कंधों पर है। तो आप समझ सकते हैं कितने महत्वपूर्ण व्यक्ति हैं। मुलाकात करते हैं, हमारे साथ आज मौजूद हैं गृह, लोक निर्माण, धर्मस्व, पर्यटन मंत्री ताम्रध्वज साहू जी। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
बहुत बहुत धन्यवाद आपको और स्वागत भी आपका।
शुरुआत में करना चाहूँगा, आप गृह मंत्री हैं, आपका सियासी करियर काफ़ी एक्सपोजर भरा रहा है, लोग जानते हैं काफ़ी कुछ इस बारे में, लेकिन सियासत में आपकी एंट्री कैसे हुई वो बहुत ही मुझे लगता है विरले लोगों को पता होगा। क्या ऐसा इंसिडेंट हुआ या क्या आपके दिमाग में आया, आपको लगा कि वो पल जब आपने राजनीति में एंट्री लेने की सोची?
पहली बात तो मैं आपसे बताना चाहूँगा कि राजनीति में एंट्री करने का मैंने कभी सोचा ही नहीं था। एक अपने शब्दों में जैसे कहें गॉड गिफ्टेड कहते हैं, ईश्वरी देन। मेरा राजनीतिक सफ़र विशुद्ध रूप से ईश्वरी देन है और इसमें जनता का अपार स्नेह रहा है। तो मैं कभी टिकट मांगा नहीं हूँ। अंठानवे में पहली बार जब मुझको टिकट मिली तो मेरा पैर फ्रैक्चर था, मैं घर में था और टिकट मांगने भी नहीं गया था। राजनीति से जुड़ा हुआ था, पंच सरपंच की बात या अन्य अन्य पदों में रहा हूँ, लेकिन टिकट मांगने नहीं गया था। मुझे अच्छी तरह याद है अंठानवे में छः तारीख लास्ट डेट था फार्म भरने का। चार तारीख की रात में मुझको फ़ोन करके पूछा गया कि तुम्हारा पैर ठीक है क्या, चुनाव लड़ेगा? मैं बोला आदेश होगा तो लड़ूंगा। माननीय दिग्विजय सिंह जी ने मुझसे फ़ोन से दिल्ली से बात किया और अचानक मुझको टिकट दी गई। वो भी ऐसे जगह धमधा, मैं दुर्ग का रहने वाला हूँ, कभी धमधा गया नहीं। और लास्ट डेट मुझको लड़ने का आदेश हुआ, प्रस्तावक ढूंढ के फॉर्म भरा, धमधा गया नहीं था, गया, लेकिन वहाँ के जनता का स्नेह मुझे चुनाव जिता दिया। मूलतः बड़ी राजनीति का जो है वो शुरुआत वहीं से हुई। हालांकि उसके पहले मैं माननीय मोतीलाल जी वोरा, मेरा गांव माननीय मोतीलाल जी वोरा का क्षेत्र रहा, उनसे जुड़ा रहा।
पंच सरपंच था, सरपंच के नाते गांव के विकास के लिए जाता था, तो जुड़ते गया। फिर कांग्रेस के छोटे मोटे पदों में आया। बोरा जी माननीय मुख्यमंत्री बने मध्य प्रदेश के, तो 89 में मुझको मध्य प्रदेश पाठ्य पुस्तक निगम का उपाध्यक्ष बनाए, राज्य मंत्री का दर्जा वो भी उन्होंने बनाया। तो ये एक ऐसी शुरुआत आप ही आप होते गया है। न कभी मेरी मंशा रही कि राजनीति में रहना है या किसी पद में जाना है, महत्वाकांक्षा नहीं रही। अंठानवे में रहा, पाँच साल, दो साल मध्य प्रदेश में रहे, फिर 2000 में छत्तीसगढ़ राज्य अलग बन गया तो यहाँ आ गए। यहाँ राज्य मंत्री के रूप में तीन साल काम किया, फिर तो विपक्ष में फिर लगातार दूसरा कार्यकाल भी धमधा का विधायक बना। फिर डीलिमिटेशन में धमधा विधानसभा खत्म हो गया, तो पार्टी ने मुझे बेमेतरा भेज दिया, तो वहाँ के लोगों ने भी जिता दिया, उनका स्नेह मिला, पाँच सालों काम किया। फिर लोकसभा पार्टी ने आदेश दिया कि लोकसभा लड़ना है तो लोकसभा भी लड़ा, उसमें भी जनता का स्नेह पूरा दुर्ग लोकसभा में मिला। जीत कर दिल्ली गया, दिल्ली में भी आदरणीय राष्ट्रीय अध्यक्ष सोनिया गांधी जी, राहुल जी, जो जो जिम्मेदारियां मुझको वहाँ देते गए, सात आठ जिम्मेदारी, नया सांसद था पहली बार का, तो ऑल ओवर इंडिया पूरा राष्ट्रीय ओबीसी डिपार्टमेंट का मुझको चेयरमैन बनाया। ये सबसे बड़ी जिम्मेदारी थी। और पंद्रह साल से बंद पड़ी संस्था को मैंने पूरे भारतवर्ष के हर प्रदेश में कोशिश किया कि उसको नए सिरे से शुरुआत मैंने की। उससे भी बड़ी जिम्मेदारी फिर मुझको सी डब्ल्यू सी का मेंबर बनाया गया। कांग्रेस वर्किंग कमेटी जो हमारे कांग्रेस की सबसे बड़ी संस्था है, जो नीति निर्धारक संस्था कहा जाता है, जो कांग्रेस के संपूर्ण गतिविधियों का संचालन करती है, निर्णय करती है, उसका मेंबर मुझको बनाया गया। तो ये मेरे लिए सबसे बड़ी बात है।
बड़ा लंबा सफ़र आपका रहा है, जिसे आप गॉड गिफ्ट या ईश्वरीय देन कह रहे हैं, वो शायद आपकी सौम्यता, सहजता है कि लोग आपसे जुड़ते भी चले गए और आपको जीत भी मिलती गई। एक सवाल सबके जहन में आता है कि राजनीति में बड़ी तिकड़म चलती है, लोग बोलते हैं चुनाव जीतने के लिए बड़ी मशक्क़त करनी पड़ती है। ये सवाल बार-बार हमारे भी जहन में आता है कि इतने सहज सरल इंसान आप लगातार चुनाव जीतते रहे, क्या इसके पीछे फॉर्मूला है?
मुझे तो कभी कोई तिकड़म करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी। जितने भी कार्यकर्ता रहे हैं, जहाँ भी लड़ा हूँ और जनता रही, वो उन्होंने खुद चुनाव संभाल लिया, खुद वो लोग करते थे। मैं तो सहजता से बस घूमता था, गया तो गया, नहीं गया तो नहीं गया। पर कई बार तो ऐसा हो गया कि क्षेत्र के लोग ही कहते थे कि वो नए जगह में जाओ, नया जुड़ा, इधर हम लोग देख लेंगे।
तो मुझे कभी तिकड़म करने की या काटने जोड़ने की जुड़ने की इसकी ज़रूरत ही नहीं पड़ी। आ, मुझे मेरी सबसे बड़ी पूंजी जो मैं मानता हूँ जनता का स्नेह है। आ, पूरे प्रदेश में है जनता का स्नेह, खाली आ, नहीं तो दुर्ग का रहने वाला आदमी नया धमधा में तो मैं प्रस्तावक खोज के फार्म भरा, बेमेतरा भी गया तो ऐसे ही था। अभी उस उस लहर में लोकसभा में अकेले गया तो जनता का स्नेह मेरे साथ है, खूब आशीर्वाद मिलती है जनता से, बहुत स्नेह करते हैं। और आ, मेरा अपना पता नहीं, जैसे अभी मैंने कहा गॉड गिफ्टेड, आपने भी कहा, 98 में जब मुझको पहली बार टिकट मिली और धमधा गया फार्म भरने के बाद, वो पहला सभा हुआ, तो कोई सोचा समझा कोई कागज़ में लिख के भाषण देना ऐसा नहीं था मेरे पास। भाषण देने खड़ा हुआ तो सामान्य तौर पर टिकट मिली है, चुनाव लड़ रहे हैं तो लोग बोलेंगे, या मुझे बोलना चाहिए था कि आप लोग जिताइए, मैं ये काम करूँगा वो काम करूँगा, ऐसा सब जवाब दिखाने का, पर ऐसा मेरे मुंह से नहीं निकला। इसे भी मैं गॉड गिफ्टेड मानता हूँ। मेरे मुंह से निकला कि भाई मैं आश्वासन नहीं दूंगा, कभी कोई घोषणा नहीं करूँगा, न मैं एक पैसा खाऊंगा, न मेरे नाम से कोई पैसा मांगे तो देना मत, और मैं कभी गलती करूंगा नहीं, और गलती अगर किया तो मैं गरीब आदमी भी पैर पकड़ के माफ़ी मांगूंगा। मैं राजनीतिक रिश्ता नहीं बनाता, पारिवारिक रिश्ता बनाता हूँ। ये मेरे पहले सेंटेंस थे उसमें, और मैं आज तक उसको निभा रहा हूँ। धमधा विधानसभा से हट भी गया हूँ, पर लोग मेरे पास आज भी उतना ही अपना परिवार मानते हैं और आते हैं।
आपको देख के मतलब विश्वास किया जा सकता है कि राजनीति भी साफ सुथरी हो सकती है और साफ सुथरा आदमी भी तरक्की कर सकता है।
मैं इस बात को बिल्कुल मानता हूँ, क्योंकि हम लोग सुना करते थे कि राजनीति काजल की कोठरी है और जो राजनीति में है उसके ऊपर कुछ न कुछ दाग लगेगा। पर पंद्रह साल विधायक, पाँच साल सांसद, बीस साल और ढाई साल ये साढ़े बाईस साल तो ये सक्रिय हुआ, और 89 से अगर लेंगे तो और बड़ा लंबा हो गया। कांग्रेस तो कांग्रेस, आम जनता, BJP वाले भी मुझ पर अभी तक कोई ऐसा आरोप लगा नहीं पाए हैं, क्योंकि मैं हर चीज़ को खुला पृष्ठ रखता हूँ। कोई बात आती है तो मैं कहता हूँ भैया देखो, पीठ पीछे बात मत करो, मेरे सामने आके बोलो कि कहीं मेरी गलती है, या आप सुनो कि मैंने कहीं पैसा लिया है तो आप खुला तौर पर आ जाओ। और मैं मंच में एफआईआर करने की ज़रूरत नहीं है, एक चौक में मंच लगा देते हैं, आप एक माइक से आरोप लगाना, मैं दूसरे माइक से जवाब दूंगा। अधिकारी भी रहेंगे, मीडिया भी रहेगी। मैं गलती किया हूं तो उसी चौक में हजार आदमी के बीच में माफ़ी मांगूंगा, इसमें कौन सा शर्म का बात है। गलती करने के लिए मुझको बनाया नहीं गया, अगर गलती करूंगा तो मुझे माफ़ी मांगनी चाहिए। इतनी पारदर्शिता तो राजनीति में भी होनी चाहिए।
बड़ी अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात कही, और नई जनरेशन आपसे सीख भी लेगी। राजनीति में आप आए हैं और लंबा सफ़र भी है, राजनीतिक गुरु आपका कौन रहा है, किससे मार्गदर्शन लेते रहे?
कि प्रारंभिक दौर में जैसा कि मैंने कहा कि बहुत गुरु के दृष्टिकोण से नहीं, पर माननीय मोतीलाल जी वोरा से मैं जुड़ा और उनसे जुड़ने के बाद मैं दिग्विजय सिंह जी से जुड़ा, फिर विद्या भैया से भी। मैं मैं इनकी गुट अलग भला रहा हो नेताओं का, लेकिन सभी ने मुझे एक मत से आशीर्वाद दिया हर बार, चाहे श्याम भैया हो, चाहे विद्या भैया हो, दिग्विजय सिंह जी हों, माननीय मोतीलाल जी वोरा हों, सभी नेताओं का भरपूर प्यार मुझको मिलते आया। पर प्रारंभिक दौर में शुरुआत जो मैंने किया माननीय मोतीलाल जी वोरा, तो एक प्रकार से उनको मैं अपना गुरु कह सकता हूँ।
तो आपकी सक्सेस के पीछे ये भी माना जाए कि निर्गुट रहे आप, किसी गुट में कभी नहीं रहे, इसीलिए सबके लिए एक्सेप्टेंस आपकी बहुत आसानी से रही।
हाँ, मैं मूल अपना कांग्रेस पार्टी का हूँ, किसी व्यक्ति विशेष के गुट का नहीं रहा। और वोरा जी की कई खूबियाँ थी, उसको मैंने अपने जीवन में उतारा। कभी बदले का भावना नहीं रखते थे और सहजता से माफ़ कर दिया करते थे, और खराबियाँ उसमें मैंने नहीं देखा। विकास के प्रति वो समर्पित रहा करते थे, हर गरीब से भी बात करते थे। बहुत सारी अच्छाइयाँ उनमें मैंने देखी और मैंने कोशिश किया, मुझे अच्छा लगा तो उसको अपने जीवन में उतारूं।
आपकी सरकार के कार्यकाल के आधे कार्यकाल गुजर चुका है, ढाई साल गुजर चुका है। आपके पास छत्तीसगढ़ की सुरक्षा की भी जिम्मेदारी है, चाहे कानून की बात कर ले या नक्सल समस्या, कितने अपने आप को सफल मानते हैं और आगे कितनी चुनौतियां मानते हैं?
इसमें मैं बड़ी सफलता हमारे विभाग की मानता हूँ और इसका श्रेय मैं देना चाहूँगा हमारे मुख्यमंत्री माननीय भूपेश बघेल जी को। बहुत बारीक नज़र रख रहे हैं वो हर विभाग में, न केवल मेरे, हर विभाग में। और अकेले बैठ के बैठा रहता हूँ तो कभी-कभी दिमाग में आता है, देखिए नीचे से ऊपर तो सब आते हैं, बहुत लोग आते हैं, अधिकांश लोग, लेकिन ऊपर आने के बाद नीचे देखना भूल जाते हैं। लेकिन ये एक ऐसा मुख्यमंत्री है जो नीचे से ऊपर तो आया लेकिन नीचे देखना नहीं भूला है। ये खूबी माननीय भूपेश बघेल जी की मैं मानता हूँ। और इसलिए जितनी ज़्यादा योजनाएं वो बना रहे हैं, जितने ज़्यादा काम कर रहे हैं, नीति बना रहे हैं, वो नीचे से शुरू कर रहे हैं, ऊपर भी कर रहे हैं, उद्योगपतियों के लिए भी कर रहे हैं, नहीं कर रहे हैं ऐसी बात नहीं, लेकिन सर्वहारा वर्ग के लिए, महिला हो, पुरुष हो, बेरोजगार हो, सबके लिए। तो एक बड़ी बात उनने देखा, हमारे गृह विभाग में बराबर हर महीने मॉनिटरिंग करेंगे, हर महीने समीक्षा करेंगे, हम लोग अपनी बात रखते हैं कि हम लोगों ने ये ये काम किया, वो दिशा निर्देश देते हैं कि ये काम और करो, इसको मत करो, ऐसा करो, बराबर। तो उसका लाभ हमको मिला। जैसे नक्सली मूवमेंट की बात, उनने बहुत स्पष्ट कह, कह दिया कि हम विकास अंदर तक पहुंचाएंगे, नक्सली आप ही आप समाप्त होंगे। आदिवासियों के मन में बैठना चाहिए कि सरकार उनके लिए है।
अंदर के स्कूल सौ डेढ़ सौ बंद थे पंद्रह साल से पिछली सरकारों में, स्कूल चालू हुआ, अंदर में आंगनबाड़ी भवन बन रहा है, अंदर में राशन पहुंच रहा है, राशन दुकान बन रहा है, हैंड पंप लग रहा है, बिजली पहुंच रहा है, लोगों को विश्वास आ रहा है। तो नक्सली मूवमेंट की बात रही, सवाल क्राइम की बात प्रदेश में, ये एक आप देखेंगे इन ढाई वर्षों में जितने भी बड़े से बड़े क्राइम हुए हैं, हमारा गृह विभाग, पुलिस विभाग त्वरित कार्रवाई करके सब में सफलता अर्जित किया है। मैं ये कह सकता हूँ 99% 99 प्रकरणों में हमने आ, सफल हुए हैं, उसको पकड़े हैं अपराधियों को, यहाँ तक कि महीने दिन के अंदर चालान भी कोर्ट में पेश हुआ है और सजा भी मिला है।
ये लॉकडाउन के बाद से एक नई चुनौती, क्योंकि क्राइम का जिक्र आपने किया, साइबर क्राइम के तौर पर भी आ रहा है, उसमें भी हालांकि ये बड़ी उपलब्धि आप लोगों ने हासिल की है पोर्टल वगैरह बनाकर, और क्या कुछ करना आपको चाहिए लगता है, क्योंकि वीआईपी से लेकर आम आदमी तक इसका शिकार हो रहा है।
नहीं, करने को तो बहुत गुंजाइश है, क्योंकि जैसा जैसा परिवर्तन होता है, नई नई तकनीक आती है, तो अपराधी उसका इस्तेमाल करता ही है। तो अपराधी जब इस्तेमाल करता है तो उससे हमको सवा गुना ज़्यादा होना चाहिए, तब हम पकड़ पाएंगे। तो निश्चित तौर पर एक, कोरोना के चलते हम लोग और जितना आ, मजबूत करना चाहते थे अपने साइबर को, क्राइम को, इंटेलिजेंस को, एक तो कोरोना के चलते सब दिमाग डाइवर्ट हुआ कोरोना में हमारा विभाग भी, दूसरा नए नए काम, फाइनेंस पोजीशन भी, आय का स्रोत बंद हुआ, व्यय उससे ज़्यादा बढ़ गया, केंद्र से उतनी अपेक्षित सहयोग हमको जो मिलना चाहिए और भी ज़्यादा चाहिए था वो नहीं मिल पाया। लेकिन उसके बावजूद हम लोगों ने काफ़ी इसमें मजबूती से काम किया है। आ, कहीं पर भी आज देखेंगे कि इस प्रकार की शिकायत, यहाँ तक दो दो साल तीन तीन साल के पेंडिंग प्रकरणों को भी हम लोगों ने निराकृत किया है।
एक इंफ्रास्ट्रक्चर को लेकर बार बार आप लोगों की सरकार में जिक्र आता है कि खेती किसानी के लिए बहुत काम हुआ, अब इंफ्रास्ट्रक्चर पर भी थोड़ा करना चाहिए। किस तरीके का मॉडल या प्लान आप लोगों के जहन में है इंफ्रास्ट्रक्चर को लेकर?
देखिए, इस पे मैं एक ज़रा स्पष्ट कर दूं, खेती किसानी को फोकस कर रहे हैं ये अपने जगह पे अलग बात है, सही बात है, लेकिन देखिए गौठान मान लीजिए, मैं आपके चैनल के माध्यम से प्रदेश और देश की जनता को बताना चाहूँगा, ये खाली गौठान की बात नहीं है। एक गौठान को हम, हम माननीय मुख्यमंत्री जी की स्पष्ट मंशा है, भूपेश बघेल जी की, कि एक गौठान में पूरे गांव वालों को रोजगार मिलना। बेरोजगार हैं गांव के लोग, रोजगार की तलाश में शहर आते हैं, तो शहर में आबादी अलग बढ़ती है, पीने के पानी से लेके झोपड़ी, इंक्रोचमेंट, बिल्डिंग सब। रोजगार अगर गांव में उपलब्ध होगा तो क्यों शहर आएंगे?
तो हम गौठान में मुख्यमंत्री जी एक दस महिला समूह मशरूम उत्पादन, एक दस महिला के समूह वर्मी खाद उत्पादन, एक दस महिला समूह कुक्कुट उत्पादन, एक दस महिला समूह सुअर उत्पादन, एक दस महिला समूह मछली उत्पादन, एक दस महिला समूह सिलाई का काम, यानी उस गौठान को लघु उद्योग केंद्र का रूप दिया जा रहा है। तो वहाँ पूरे बस्ती को रोजगार उपलब्ध हो, ये है मूल बात। किसान और गांव। अब देखिए इतनी बीमारियां हो रही हैं खाली केमिकल खाद और केमिकल दवाई के कारण। जैविक के सब आज मुरीद हो गए हैं, मानने लगे हैं। तो आज हमारा वर्मी कंपोस्ट मिल नहीं रहा है, ये स्थिति है अब सब। और एक दिन आएगा, आप देखेंगे साल दो साल में Chhattisgarh का हर उत्पाद वर्मी खाद से होना है पूरा। तो यहाँ का चावल हो, सब्जी हो, दूध हो, जो भी चीज़ हो, कैसे निर्यात होगा, कहाँ होगा, उस कल्पना करके देखना चाहिए लोगों को। तो इतनी बड़ी सोच माननीय मुख्यमंत्री जी का। अब आपने कहा इंफ्रास्ट्रक्चर की, तो उधर ध्यान देने के बाद इंफ्रास्ट्रक्चर में भी आ, पूरा प्रयास किया, जैसे यूनिवर्सिटी खोलना, उसकी बिल्डिंग बनाना, मेडिकल कॉलेज खोलना, उसकी बिल्डिंग बनाना, कॉलेज खोलना, high school, higher secondary school, hospital. अभी देखेंगे मुख्यमंत्री जी ने कहा गांव तक पहुंचाओ अब हॉस्पिटल को। तो हॉस्पिटल को कोई बाहर तो खड़े नहीं रहेंगे, उसके लिए तो हमको इंफ्रास्ट्रक्चर देना ही है। तो इंफ्रास्ट्रक्चर के क्षेत्र में पूरा, जैसे सड़क, सबसे बड़ी चीज़ है सड़क। इंफ्रास्ट्रक्चर में बिल्डिंग तो है, लेकिन इंफ्रा सड़क आप देखेंगे अभी माननीय मुख्यमंत्री जी ने भी कहा है, हमारा हमारा हम लोग एनएचएआई जो काम करता है करता है, एनएच का पैसा जो केंद्र से आता है होता है, पर हम अपने एडीबी से जो होता है होता है, पीडब्ल्यूडी और सीजीआरडीसी से हम लोग भी जो कर रहे हैं पंद्रह हजार करोड़ रुपया हम लोग कर रहे हैं अभी इन्वेस्टमेंट पूरे सड़क। और आ, हम लोगों ने आ, मीटिंग में मार्गदर्शन ले लिया है माननीय मुख्यमंत्री जी से, और पूरे सड़कों को अभी हम इस मार्च तक, इस बजट सत्र में मार्च तक नई सड़कें जितनी स्वीकृत करनी हम कर रहे हैं, वो पंद्रह हजार करोड़ जा रहा है, उससे भी ज़्यादा जाएगा तो करेंगे, पर इस मार्च तक, क्योंकि आज हम एक सड़क स्वीकृत करेंगे वो बनते डेढ़ साल दो साल लगता है, तो हम अगले साल करेंगे वो चुनाव तक बन नहीं पाएगा, तो इस साल जो स्वीकृत कर रहे हैं वो दो साल बनते लगेगा। फिर अगले दो साल जो हमारे पास रहेगा उसमें हम लोग कोशिश करेंगे पूरा नवीनीकरण कर दे।
ठीक बात। एक और जिम्मेदारी Chhattisgarh की इमेज जो बाहर बनी हुई है, Chhattisgarh से बाहर नक्सल प्रभावित Chhattisgarh को माना जाता है, तो आपके पास ये दोनों ही जिम्मेदारी है कि एक तरफ नक्सल समस्या खत्म करना, दूसरी तरफ Chhattisgarh की छवि चमकाना पर्यटन के रूप में। तो आपको क्या लगता है, पर्यटन में बहुत से लोग बोलते हैं बहुत सारी संभावनाएं हैं, क्या Chhattisgarh में पर्यटन के रूप में होना चाहिए कि Chhattisgarh की इमेज नक्सल समस्या से हटकर और भी बहुत कुछ जो अच्छी है, सुंदरता है प्राकृतिक, वो नजर आए, वो दिखे, लोग आए टूरिस्ट यहाँ पर?
पर देखिए, पर्यटन के क्षेत्र में नक्सल का जहाँ तक प्रश्न है, नक्सल प्रभावित जो क्षेत्र है वहाँ पर अभी लोग नहीं जा रहे हैं और बाकी जगहों पे तो आराम से आना जाना हो रहा है। कोरोना के कारण पंद्रह महीने हमारा थोड़ा काम प्रभावित हुआ, लेकिन उस पीरियड में भी, कोरोना पीरियड में भी हम लोगों ने डेवलप किया उसको। और एक दिन मैंने माननीय मुख्यमंत्री जी से निवेदन किया कि जब आप दौरा जाते हैं तो सर्किट हाउस में ना रुकें, हमारे मोटल होटल जो हम लोगों ने बनाया उसमें रुकें। तो माननीय मुख्यमंत्री जी रुके भी थे और आके उन्होंने कहा कि बहुत अच्छा बना है। तो अभी हम लोग चौदह जगह हमारा ट्राइबल सर्किट का है, उसमें से नौ जगह हमारा काम कंप्लीट हो गया है। उसको हम लोग बना चुके हैं नौ जगह को, जिसमें हमारा जसपुर, कुनकुरी, सरोदा दादर, कोंडा गांव, नथिया नवा गांव, ये जितना है नौ स्थान हमारा कंप्लीट है। बेल अप टू डेट बहुत बढ़िया बना है और ऑनलाइन बुकिंग महीनों का चल रहा है वहाँ पे। एक वाटर स्पोर्ट्स का भी हम लोग कर रहे हैं, जिन बड़े बड़े डैम जो हैं उसको चिन्हांकित हम लोग, जैसे सतरेंगा है, कहीं कहीं क्रूज़ लाने की बात वहाँ कर रहे हैं, वो भी हम लोगों ने शुरुआत कर दी है। माड़म सिल्ली का बांध है, जहाँ जहाँ पानी बारह माह खूब रहता है और नेचर है चारों तरफ जंगल जैसा, तो वो भी कर रहे हैं। दूसरा अभी माननीय मुख्यमंत्री जी का एक बड़ा कॉन्सेप्ट राम वन गमन पथ, इसमें भगवान राम पचासों जगह यहाँ आए घूमे हैं, लेकिन उसमें नौ जगह को चिन्हांकित किया गया है, जहाँ जहाँ कुछ समय उन्होंने गुजारा ऐसे जगहों पे, और उसका निर्माण काम शुरू कर दिए हैं। लगभग वो 138 करोड़ का प्रोजेक्ट था, अभी नए सिरे से वो 180 करोड़ जा रहा है अभी वर्तमान में रिवाइज में। और वो प्रोजेक्ट है हमारा जैसे सीतामढ़ी कोरिया से हम शुरू कर रहे हैं और सुकमा तक जा रहे हैं नौ स्थान। चंदखुरी में हमारा 90 परसेंट काम पूरा हो गया। अभी बहुत जल्दी हम लोग एक आध दो महीने के अंदर उसका बढ़िया लोकार्पण। रायपुर का सबसे नज़दीक अभी भी लोग देखने जाने लग गए हैं, तो उसको लेकिन हम लोग थोड़ा सा और बचा है जो काम जरा सा उसको करके।
धर्मस्व मंत्रालय भी आपके पास है और इन दिनों राम वनगमन से लेकर राम मंडली को भी आप लोग जो अनुदान देने वाले हैं उसकी बड़ी चर्चा है। विपक्ष भी कई बार राम के नाम पे आप लोगों से भिड़ जाता है। ये किस तरीके की सोच है कि राम वनगमन पथ, चाहे राम मंडली की बात हो या रामधुन भी शुरू हो गई है निगम में, तो भाजपा बोलती है राम को छीन रहे हैं।
जो राम को जा, आ, समझते हैं, जानते तो असंभव चीज़ है। कोई ये कहे कि मैं जानता हूँ, ये तो गलत है, क्योंकि रामायण की चौपाई है ये, जानत तुम्हें ही तुम्हें ही हो जावा। तो राम को जो जानेगा वो बताने के लिए नहीं आएगा, वो उसमें समा जाएगा। तो जो लोग भगवान राम के विषय में कुछ भी नहीं समझते वो लोग ऐसा कहते हैं कि राम को हमसे छीन रहे हैं। राम छीनने कोई चीज़ है, वस्तु है कि उनको छीना जा सकता है। राम को हम भगवान मानते हैं तो स्वीकार करते हैं तो तो सबके लिए और सबके लिए बराबर है। ये मेरा है, ये तुम्हारा बात नहीं। आज़ादी के संघर्ष के पहले राष्ट्रपिता महात्मा गांधी राम का भजन करवाते थे, तो उस समय तो BJP थी नहीं, उस समय तो उनका जन्म नहीं हुआ था।
ठीक बात,
और राष्ट्रपिता महात्मा गांधी, हम लोग हमेशा उनका लगाते हैं, अब राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की जगह वो लोग जाने शुरू किए हैं। तो भगवान राम को छीनने वाली बात नहीं है, राम एक अलग भगवान है, उनको छीनने की बात नहीं है। और राम मंडली, ये देखिए, सबसे बड़ी चीज़ है संस्कार की शिक्षा। अब रामायण कोई भी जाति धर्म संप्रदाय के लोग हों, सबसे बड़ी बात है संस्कार उसमें है कि नहीं। संस्कार है तो वो मनुष्य है, बहुत सीधी सी बात। बाकी आप कुछ भी पहन लो, कुछ भी लगा लो, कुछ भी बोल लो, ये अलग चीज़ है। तो राम मंडलियों को भी मजबूत करने का मतलब, अगर वो रामायण में रोज बैठ रहा है, गीता पढ़ रहा है, भागवत, गायत्री परिवार, जो भी संस्था से जुड़ा है, कबीर से जुड़ा है, तो पढ़ रहा है, कर रहा है, तो कुछ तो आचरण में सुधार आएगा उसका, कुछ तो मनुष्यता आएगी उसमें।
बिल्कुल सही बात।
ये मूल बात है।
बिल्कुल, और मैं इससे हटकर थोड़ा जानना चाहूँगा, आप वैसे तो व्यस्त समय रहते हैं हमेशा, बड़ी जिम्मेदारी, बहुत सारी जिम्मेदारी आपके पास है, लेकिन कभी जब आपको लगता है हाँ थोड़ा समय है, क्या करना पसंद करते हैं, क्या हॉबीज़ हैं आपकी?
सुबह से उठता हूँ, मिलना जुलना चालू होता है, काम में या खेती करता था तो सुबह से उठ के खेत आया, खाना खाया खेत, ऐसा तो खाली समय आ, समय नहीं मिलता। कभी अगर मिला इस प्रकार, जैसे लॉकडाउन हो गया ऐसा, तो मैं रामायण पढ़ता हूँ। और अभी लॉकडाउन पीरियड में तो मैं कभी भी खाली रहा तो रामायण सीरियल ही देखता हूँ। जब भी मुझको एक दिन, दो दिन, तीन दिन अगर खाली रहने का मौका मिला तो मैं रामायण सीरियल लगा के देखता हूँ। रामायण विशुद्ध रूप से अगर कहूँ तो रामायण मेरा जीवन है। मैं मंचों में भी कहता हूँ, मैं आज जो कुछ भी हूँ रामायण मंच की देन हूँ।
रामायण की कुछ चौपाइयाँ अगर आप गुनगुना दें, दोहरा दें,
रामायण की चौपाइयाँ गुनगुनाने के लिए तो सैकड़ों चौपाइयाँ हैं, सबको कहा जा सकता है, पर रामायण की शुरुआत आप देखेंगे व से शुरू होकर व से बंद हुआ है।
जो भी पसंद हो आप।
पढ़ने वाले लोग जरा खोल के देखेंगे। पहला है वर्णानामर्थ संघानाम रसानाम छंदसामपि मंगला नाम च कर्तारव वंदे वाणी विनायक हो, व से शुरू हुआ है। और आखिरी देखेंगे उत्तरकांड का तो मानवा शब्द से व शब्द से समाप्त हुआ है। ये अनहोनी चीज है, माने सृष्टि गोल, पृथ्वी एक, सृष्टि एक, सृष्टि का मालिक एक, दोनों चीज। बड़े भाग्य मानुष तन पावा, सुर दुर्लभ सदग्रंथ ही गावा, साधन धाम मोक्ष कर द्वारा, पाई जे परलोक संवारा। बड़े सौभाग्य से मानव योनि मिला है। देवता तरसते हैं इस योनि के लिए, क्योंकि देव लोग सुख पाता है लेकिन मोक्ष नहीं पाता।
लेकिन मानव योनि एक ऐसा है कि यहाँ आप साधना करोगे तो जन्म मरण के चक्र से मुक्त हो जाओगे, मोक्ष गति पाओगे। ये बड़ी विशेषता मानव योनि की है। तो इसीलिए इस मानव शरीर को सबसे बड़ा माना गया है। और कैसे होगा तो उसके लिए एक चौपाई, कर्म प्रधान विश्व रचि राखा, जो जस करई सो तस फल चाखा। ये सबसे बड़ी मूल चीज है, कर्म प्रधान है वो। उसके बाद मैं पूर्व जन्म में क्या किया था, इस जन्म में क्या हुआ, पाप क्या किया, भगवान ऐसा कर रहा है, कुछ नहीं। आप जैसा कर्म करोगे उसका परिणाम आएगा।
बिल्कुल, तो बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमसे मुलाकात करने के लिए, बातचीत करने के लिए। और ये बात मुझे आज भी समझ में आई और हमारे ज़रिए बहुतों को समझ में आएगी कि धर्मस्व मंत्रालय आपके पास क्यों, क्योंकि काफ़ी जानकारी आपके पास रामायण की है और आप सिर्फ जानते या मानते नहीं बल्कि उसको अपनाए हैं अपने उन्होंने अपने जीवन में, ये बहुत अहम चीज़ है। तो ख़ास मुलाकात में आज इतना ही। अगली बार मुलाकात फिर किसी और शख्सियत के साथ होगी, तब तक दीजिए इजाज़त, नमस्कार।